ऐसा क्या कहा था मुनावर ने जिसको लेकर ये हिंदू विरोधी के नारे लगने लग गए उन लोगों के अकॉर्डिंग मुनावर ने भगवान राम और सीता का अपमान किया था एक्जैक्ली क्या कहा था आईए इस वीडियो में देखते हैं अरे एरेटर ये क्या वीडियो चला दिया कहां कहां गोम है तुम्हारा दिमाग क्या आम खाने में बिजी हो क्या इस वीडियो में कोई दिक्कत नहीं है अक्षे कुमार की जब फिल्म थी इसे सेंसर बोर्ड ने सर्टिफिकेट भी दे दिया था और कोई कट्स की भी दिमांड नहीं करी थी तो इस वीडियो में कोई दिक्कत नहीं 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 दोस्तों इस वीडियो में कुछ हिंदू विरोधी नहीं असली पत्र Smoke जी आनो ने श्री राम दश्रत के पुत्र नहीं थे, खीर खाने से बच्चा पैदा नहीं होता, लेकिन एडिटर, यह तो BJP की L.I. के पार्टी वाल है, मैंने बताया न, कोई भी चीज हिंदू विरोधी नहीं हो सकती, जब तक कोई BJP का related इंसान बोल रहा है उसा, यह एक basic rule है दोस्तों आजीन यह तो कोई नहीं होता है इविरोधी आजीन थे, लाजी विरोग्सान, कानः, कैसे कि मैरा पिया हो उसान जाए हो राम इख और दिख्ता हो राम जीन, राम जीन जीन से खुट घर नहीं है अगर सीता ने सुन लिया, सीता ने सुन लिया, तो होतर दाउट करेगी कि इस यार हस्मेंट इस ओवाई, आपडेडिक मार हस्मेंट बिच एन सीता को तो माधुरी पे पहले से शक है वो गाना है, तेरा करू गिन गिन तो उसको लगा वनवाज गिन रही है कि साल मैं टीवी पे देख रहा था, तो डैड़ा है, एन डैड़ा है, ये बखवास मत देखा कर उन्होंने चैनल बन कर दिये एन आस लेक क्यों ऐसा, ये गोधराकान का वीडियो है न्यूस चैनल चल रहा ही है मुझे तो लगा कोई मूवी चल रहे, डिरेक्टर भामेज शाह सांटिंग मैं आपको खुदी बदाता हूँ मुनावर ने क्या वोला था भगवान को अगर रिस्पॉंड करना हो, तो वो गाना कैसा है ना मेरा पिया घर आया, ओ राम जी राम जी को तुम्हारे पिया से कोई मतलब नहीं है वो कह रही है, मेरा पिया घर आया राम जी ने कहा, मैं 14 साल से खुद घर नहीं गया और अगर सीता ने सुन लिया तो वो तो शक करेंगी कि तेरा पिया घर आया तो मेरे पती को क्यों بتा रही है उसको पहले से माधुरी पर शक है तेरा करूं गिन गिन के इंतिजार उसे लगा कि वो वनवास के साल गिल रही है ये जोक सुनकर आउडियन्स हस रही थी आउविसली आउडियन्स में बहुत से हिंदू भी बैठे थे कोई offended फील नहीं करा किसी को नहीं लगा कि ये insult था भगवान राम या सीता के लिए लेकिन इसके कुछ हफतों महीनों बाद कोई एक इनसान खड़े ओकर बोलता है कि मुनावर ने तो यहाँ पर अपमान कर दिया भगवान राम सीता का और अचानक से भीड अंधा धुन्द लोग उसमें यकीन करना शुरू कर देते हैं कि हाँ भगवान ने हिंदू धर्म का अपमान किया है आज के दिन सिचुएशन इतनी अजीब हो गई है कि मुझे अपने वीडियो में अब एक जोक को एक्स्प्लेन करना पड़ेगा कॉमेडी जो होती है किस तरह से वो करी जाती है उसे ब्रॉडली 9-10 कैटिग्रीज में डिवाइड किया जा सकता है पहला होता है स्लैपस्टिक हुमर फिजिकल हुमर कोई केले के छिलके पर फिसलता है उसे स्लैपस्टिक टाइप का हुमर कहते हैं तीसरा है सर्यल हुमर मतलब अजीब अजीब सिचुएशन क्रियेट करना और उस चीज का मजाग बनाना जैसे सुमित आनंद करते हैं इस माई बर्ड़दे पर I had my birthday recently and this is what happened My girl got mad at me because I was not as excited as she wanted me to be on my birthday which in some way deeply hurt her feeling and I was sorry for what I did to her इसके बाद हो गया एक improvisational humor मतलब impromptu humor जो वहीं बैठे बैठे audience के साथ किया जाता है live गौरफ कपूर इसके एक अच्छे example हो जाएंगे इसके बाद होता है wordplay humor यानि शब्दों को twist करके किसी तरह से उसका मजाग बनाया जाए इसके बड़े examples हैं जाकिर खान और अविशे कुपमन्यों फिर हो गया आप comedy बनाओ आज की present political और social situations पर जैसा की कुनाल कामरा करता है और वरुन ग्रोवर करते हैं क्योंकि बचपन से हमको जो सबसे पहली चीज़ सिखाई गई है वो है conformism सवाल नहीं पूछने सब मौल में जा रहे हो तीन security ring होते हैं पहला होता है वो बैग में बॉम ढूंड रहा है उसको नहीं मिला पंदरा साल से कुछ नहीं मिला लेकिन आप पूछ नहीं सकते उससे फिर एक होता है situational humor जो situation चल रही है उसके basis पे jokes बने जैसे की हेरा फेरी फिल्म हो गई या फिर हेरा फेली फिल्म हो गई और finally होता है dark humor जहां पर real life tragedies का इस्तिमाल किया जाता है और उन पर jokes बनाय जाते हैं अकसे पुनीत पानी ने किया था मॉब लेंचिंग के उपर और मुनावर फारूकी ने किया था गोदरा रायट्स के उपर मुनावर का ये जो controversial joke था ये wordplay की category में ज्यादा fit बैठता है मादूरी दिक्षित का famous गाना था मेरा पिया घर आया ओर राम जी और दूसरे गाने में वो महीने के दिन count कर रही है जब तक उनका पिया घर आएगा तो यहाँ पर क्योंकि ओ राम जी बोला है इन्हों ने तो मुनावर ने wordplay का इस्तिमाल करके pretend कि भगवान राम मादूरी दिक्षित का यहाँ पर मजाक बना रहे हैं इन गानों के लिरिक्स का इस्तिमाल करके सुन रहे हो न आप यहाँ पर भगवान राम को नहीं criticize किया जा रहा है या उन पर नहीं मजाक बना जा रहा है इन गानों का मजाक बना जा रहा है जिसमें obviously ओ राम जी phrase यूज़ हो रहा है अगर आप उस दिन शो में बैठकर इस जोग को सुन रहे होते तो आपको instantly ये जोग समझ में आ जाता है इतना explain करनी की जरूत नहीं पड़ती लेकिन बाद में अब क्योंकि इतने लोगों ने ये कहा कि यहाँ पर हिंदू विरोधी काम हो रहा है पर यहाँ पर कॉमेडी करी जा रही है वैसे अगर आप हैरान हो रहे हो सुनकर की ऐसी भी कैटेगरी एक्जिस्ट करती है तो बाहर के देशों में ये चीज बड़ी कॉमन होती है जोग ये था कि मैंने टीवी पर देखा था बर्निंग ट्रेन अब बर्निंग ट्रेन एक फिल्म है धर्मेंदर विनोथ खना हेमा मालेनी की और मुनावर फिर से वर्ड प्ले का इस्तिमाल करते हैं कि डैड आय और उन्होंने चैनल बंद कर दिया कहा कि ये बकवास मत देख और मैंने कहा कि क्यूं उन्होंने बताया कि ये गोदरा कांड का वीडियो है न्यूस चैनल चल रहा है जोग एक तरह से न्यूस चैनल की अगेंस था क्योंकि न्यूस चैनल अकसर ये वाइलेंट फुटेज टीवी पर दिखाते हैं और अगर कोई टीवी पर बहुत वाइलेंट खून खराबे वाली फुटेज देखता है तो लोगों को लगता है कि ये न्यूस चैनल ही चल रहा होगा न्यूस चैनल टी आर पी के लिए एकसर ऐसा करते हैं Anyways इस सारे आउटरेज के बाद मुनावर ने फिर भी माफी मांगी है कहते हुए कि उनका कोई intention नहीं था किसी भी भगवान को disrespect करना और वो किसी की feelings hurt नहीं करना चाहते थे और वो sorry मांगते हैं अगर किसी की unintentionally उन्होंने feelings hurt करी है